वालीबोड आदा कारा पूनम पांडे दी होई मौत इस खबर ने दो फर्वरी नू पूरे देश देवेच सेहम दा महौल पैदा कर दिता सी पूनम दे इंस्टाग्राम अकाउंट ते पोस्ट पाई गई कि पूनम पांडे दी मौत हो गई है ते मौत सर्विकल कैंसर करके हुई है लोका दे विच हफडा दफडी माच गई सुर्खियां बन गई यां कि पूनम पांडे नहीं रही लोका नू शाक भी होया कि किते एं कोई पूनम पांडे दा स्टाट था नहीं है पर पूनम दी मनेजर ने बाद विच एक ब्यान जारी किता जिसे विच उसने क्या कि पूनम पांडे नू कुछ समा पहला ही पता लगया सी कि ओ कैंसर तो पीड़त है कई लोका ने पूनम दी मौदा दुख जताया ते कईया ने क्या कि पूनम ने पबली सिटी दे लई ए स्टंट कीते है क्योंकि ओ अक्सर जेहा कर दी रेंदी है ता जो ओह सुर्खियां दे विच बणी रहे एसे विचाड़े दो फरवृदी शाम तक हौली हौली ए समने ओन लग गया कि पूनम पांडे जिऊंदी है टुविटर ते भी एह हैस्टाग ट्रेंड कर रहा सी कि पूनम पांडे जिन्द है लोका ने सोशल मीडिया ते पोस्ट भी कीता कि पूनम पांडे जिन्द है फिर और ता दी जान बचाणा चान दी है ओ और ता जिणिया सर्विकल कैंसर तो पीड़ थान और ता मर रही है हन ते कोई भी सर्विकल कैंसर बारे गल नहीं कर रहा किसे नूँ भी इस कैंसर दी किसम बारे कोई जाकरूकता नहीं है पूनम पांडे ने की कीता की नहीं कीता हु देवेच 77,308 औरतादी मौध हुई है जोदके 1,23,907 महलामा सर्वीकल कैंसर तो पीड़त पाईया गई याने तिस अब तो बड़ी गल ए है कि सर्वीकल कैंसर तो बचन बे लई पार्ट देवेच वैक्सिन जणी के ठीका मजूद है पर फिर भी बड़ी गेंती देवेच औ एक कैजूल कॉंटेक्ट बना के राख देता जिते कॉंडों बरगियां चीजानों असीं बिल्कुल नाम लेना वी गुना मन देयां तकारण इहो बनदा जानदा जे के असीं कुझ अपनी सोच अनुसार इस बिमारी नो बदा आ रहे हैं सरवीकल कैंसर नो पार्त देवीच सरवाइकल कैंसर वी क्या जानदाए'RE असल च ओरता अंदर जो बच्चे दानी हुन दिए उस दे मूनू सर्विक्स क्या जानदे ते जेकर बच्चे दानी दे मूत गंदे सेल बहुत ज्यादा बंढ जान आँप आशाध देवेच्चे इसनों बच्चे दानी दे मुपन ताकैंसर वी किया जा सकते है। सर्वीकल कैंसर होंदे कारण की हन। चो शीराद ईनफैक्शन नुग सेक्शिवल ट्रांस्मिटर इनफैक्शन किया जांदा है। ते इंफेक्शन एक वाइरस करके हुंदी है, ते उस वाइरस दा नाम है HVP वाइरस, मतलब के human papilloma वाइरस एंफेक्शन कैंसर दे वेच जल्दी बदल जाना है, ते एच बीपी वाइरस दा समय से इलाज नहीं करवाया जाना, ते हौली हौली फैल दा है, ते कैंसर दा रूप तारन कर लेंदा है जानों ते, या अपनी मर्जी नाल, इसे लिए स्पष्ट कर देता गया कि पाई बारां साल दी उमर पूरी हों तो पहला कर दे हो, क्योंकि उन्हान नहीं लब्या है, कि बारां तो उठारां विच फारी गिंती, डेटियां ते बेटे इस संबंद बना लें देने, इसे कार आण भी केंसर नाल मौता हो रही हाने, उन्हा स्तारां फीसद एसे कैंसर नाल हों दी हानी कब ज़ जां फिर दस्त लग दे रहना, पिशाप कर दे समय दर्ध होना, मावारी तो बाद भी खून दे निशान पैना, सारा दिन थिकावड महसूस करना, लगातार वजन दावदना, स्रीरेक समंद बना और वेले दर्ध महसूस होना माहर मान देहान के किसे भी और अदिविट, सर्वीकल कैंसर होन दे लच्छन, विक्सित होन चे कई साल लाग जान देने, ते कई वार एपता लगाणा भी मुश्किल हो जान दा है के आखे इन्फेक्शन कदो होई सी, ते कदो फैल गई, होन जान देहां के जेकर कोई और विगल कैंसर होन चे कटो कट 10-15 साल दा समा लाग जान दे, इसलिए इसनों रोकिया जा सकते, जेकर समा रहन दे आंत्यान दिता जावे, जां फिर साबदानिया वरतिया जान, इसलिए सब तो जरूरी है के हर औरतनों 50 साल दी उमर तक 3 साल बाद एक टेस्ट जिसनों टैप कुडी जा औरत सर्वा वैक नादा एक टीका लगवा सक दिया, एक टीका पारत दे विच उपलब्द है, ते इस दी कीमत कुझ चती है सोत लेके 4,000 रुपे तक हुन दिया, किते ना किते सरीरक संबंद बनाओन नाल ही ए औरत दे अंदर ट्रांसफर हुन दा जे, इससे तो 12 साल तक दे हर बच्चे मुंडा या कुडी नू लग जाना चाहिदा, जेकर किसे औरत नू सर्विकल कैंसर हो गया है, ता इस दा एक टीका लगवाना ता लाजमी हुन दा ही है, पर सर्जरी जा फिर रीडियो थेरपी भी करवाई जा सक दिया, पर मरीज ठीक होवेगा कि नहीं एक निर्पर करदा है कि कैंसर दी स्टेज कीडी है, हाली ते विच बजट पेश कार दे देश दिवित मंत्री निर्मला सीता रवन ने भी देशवासिया नू दस्या सी के सर्विकल कैंसर दी रोक थामली, 9-14 साल दी उमर तक दियां कुडिया नू टीका करन कीता ज जावेगा, इस दे लिए मोधी सरकार देवलों महिम भी चुलाई जावेगी, तिस अब तो जुरूरी काल जो माहरदास देहान कि सर्विकल कैंसर पहले स्टेप ते ही रोक या जा सकता है, जो एकर हर मर्द जा औरत अपणिये जिम्मेवारी समझन कि अपणे साथी देनाल जिन्सी सवांद मनौन वेले हर तरानिया साबदानिया वर्तियां जान, तान जो किसे दी जान बाच सके, उमीद है कि ये जानकारी थोड़े ली लाबदा एक साबित होवेगी, तनवाद मेहान अवजूद कर